प्राब जी, तु मेरे प्रान अधार है, नमसकार डंडोत बंदना, अनिक बार जाओं बार है उठत बैठत, सोवत जागत, एहो मन तुझे चिता रह, सूख दूख इस मन की बिर्था, तुझे ही आगे सारे, तु मेरी योट, बाल बुद तान तुम ही, तुम है मेरे परवारे, जो तुम कर हो, सोई पल हम रह, पेख नानक सुख चर नारे, राग बिलावल महला पंजवा, चोप दे, दूप दे कार सत्वा, इककार सात्गुर परसा, सात्गुर शबद उजारो दिपा, बिन्चेओ अंधकार तहे मंदर, रतन कोठडी खुडी अनुपा, सात्गुर शबद उजारो दिपा, बिन्चेओ अंधकार तहे मंदर, रतन कोठडी खुली अनुपा रहाओ, बिसमन बिसम पहे जों पेख्यों, कहन न जाए वड़े आई, मगन पहे उहां संग माते, ओत पोत लपटाई, आल जाल नहीं कछू जंजारा, एहं बुद नहीं पोरा, उचना उचा, बीचना खिचा, हो तेरा तू मोरा, एक अंकार, एक पसारा, एक अपर अपारा, एक बस थीरन, एक संपूरन, एक अप्रान अधारा, निर्मल निर्मल सूचा सूचो, सूचा सूचो सूचा, अंतना अंता सदा बेंता, कोह नानक उचो उचा, अंतना अंता सदा बेंता, कोह नानक उचो उचा, सद्गौन दी साजी नवाजी साथ संगजी हो, प्यार ना सद्गौन दी बख्षी होई फत्षी सांच पाने जी, वाहे गुरू जी का खाल सा, वाहे गुरू जी की फत्ष, आज़ दा पुईतर हुक्मनामा सद्गौन पार रहमत देकार देविचा के, सच खंची हमंदर साथ तों बख्षिश कीता है, जो हर रोजी तरह ग्यान पर पूर है, आओ, पहला प्यार देनाल, दस मिंट, पंजाबी, अच्छी तों अटागी घ्यान पार रखेश कानुद। मगर्ऑ झी कारेशग तों पिरू ने सच खंची हमंदर साथ जोंगरी तों जोई जोईने to understand the Hukum Nama first in Punjabi for first 10 minutes followed by English stay tuned and have a great time so आज दे पवितर हुकमना में विच्टान तन गुरू अर्जन देव जी महराज जिनना नू स्वाल पुछे गए पे गुरू दे शवद्दी की महांता चानू बानी क्यों पढ़नी चाही दी तो उसी बार-बार केंदे हो पी विचारो बानी नू एदा की पाव है की महत्तव है सो गुरू माराज फ्रमांदे ने जिद्दा नेरे दे विच लाइट दी लोड होंदी है साथ संग जी पिंडान दे विच साथ संग जी मैं भी पानी लाया खेता नू राती ते नाद लेंप लजाना पैंदा यहां बड़ी पावरफुल तकडी टॉर्च लजानी पैंदिया पिर रस्ता पता लगदा रहे ऐसे तरह साथ संग जी दिन नू लाइट दी लोडनी होंदी क्योंकि सूरज उस परमात्मा दी देना बड़ी वड़ी लाइट है एक दीवा जितना गुरु मारी ने बाने च उचारे है दो ए दीवा चोदा हट ना ले दो दीवे ने जिड़े अकार प्रुखदी देना सूरज ते चाना राती जड़ा दीवा वो थोड़ा जया डिम हो यंदा क्योंकि इनी रोशनी दी लोड नहीं पहले समय दे विच लोडने जी पर आज कल ते साथ संग जी बतियां बाल के फोटबाल भी खेड़ देया शिफ्ता मी लग दीयां बहुत कुछ होंदा जो खैर सत्गुर दा शबद जो है एक दीपक है जिड़ा उजारा कर देंदा सत्गुर शबद उजारो दीपा बिंसियो अंदकार तहमंदर रतन कोठरी खुली अनेपा रतन कोठरी खुली अनूपा रहाओ सासंग जी एक नवा ग्यान मारेश्व मंद ने सड़े मंद विच नेरा बिल्कुल नेरा पर जदो शबद दीपक मंद विच जग पै ते सारा जड़ा नेरा पाव अग्यानता मुक जन्दी है रतन कोठरी खुली अनूपा फिर ए मंद विच एक कोठरी है वो खुल जन्दी वो केड़ी कोठरी है दसम दवार्दी दसम दवार्दी जदों कोठरी खुल दी नी है तो मारा केंदे ने रतन कोठरी उत्थे किन्ने रतन पदार्थ अनूपा पाव जिदी उपमानी कर सकदा मैं इनी हरान जनक जो मांदी अवस्था बन गई बिश्मन बिश्म पहे जो पेखियो कहन न जाये वडियाई बिश्मन दपाव हरान जनक अवस्था मैं बिश्माद न विचा गया सारी उमर निकल गई ते मांदी कोठरी नी खुली सी आज शबद राही जो ग्यान दा दीपक अंदर बलेया एक कोठरी नजर आगई ये दी वडियाई मैं कहनी सकता जे के से दा दसम दौर खुले वाही कोठी किरपा दे नाल वाही कोठी दर्शन हून ते उनों पुछिया जाए पर किद्ना दा मसूस होंदा ओ बियान नी कर सकता गुरु माराज फ्रमादे ने कहन न जाए वडियाई तभी मैं एहे दा सकता पर बहुती वडिया मसूस होंदा एहो जा कदी भी जिंदगी चे मसूस नी होया पर मैं तो अनू दा सनी नी सकता तो अनू आप अनपव करना पैना ये तुसी मैं नू पुछो पर अज सबजी दा स्वाद किद्धा सी मैं तो अनू कह सकता बोट ही सोनी वडिया मजेदार सबजी पर उदा स्वाद असल दे विच की है तो अनू आप सबजी खानी पैनी है मगन पए उहां संग माते होन माराज प्रमादे ने मैं मगन हो गया उस प्रमातमा दे प्यार दे विच इननी वडियाई इनना अनन्द ओत पोत लपटाई होन मेनू वाहिगरू तो अलाग करनदा कोई तरीका ही नहीं मैं ते वाहिगरू नाल एक मेको गया जिद्धना सा संग जी रील दे उपर ता गाल लेपटे होनदा है ओत पोत पहले ऐस पासे जानदा है फिर दूजे पासे जानदा ये तो ही चाओ पिता गेनू मैं कड़ता थले हो दी नहीं कड़ सकते सारे ता गेनू रील नू खोलना पहेगा तो ऐस तरह मैं उस वाहिगरू देनाल ओत पोत एक हो गया आल जाल नहीं कच्छू जंजारा अहंबद नहीं पोरा जेड़े मेरे अंदर पहला एहंबद पाव हंकार होंदा सी अहंदी बुद्धी होंदी सी ओ पोरा मातर भी रह नहीं गई मेंनो किसे गल्दा भी हंकार नहीं क्यों जो हो नजर आनता हो वह वह उन नजर वनता जो मैं करता मेंनो मसूस हो गया ग्यान हो गया पर ओधे वह वह गुदे हुकम चूंदा है मैं ते कुछ भी नहीं ते ज़दो हूमें मुग गई थे माराज के शी जाल, नहीं कच्छो जन्जारा, पुझानी जन्जारा पाव जन्जीरा, पईयां, सीर्माया दियां, मोहो दियां, पर मैं थोड़ा होर पैसा कठा करला, मैं होर अपना परवार वदाला, पुत्तान ती यांदे वया देखे, होन पोतियां पड़ पोतियां दे दोतियां दे भी विया देखिला इन्ना महो है जंजाल है उस सारे जंजाल पाव सारीया मांदिया इच्छावा मुक गिया जब वाहिक उधे दर्शन ओ गया ऊच ना उचा बीच ना खीचा हो तेरा तू मेरा मेरे मालका मैं तेरा हो गया ते तू मेरा हो गया हो तेरे विच्च ते मेरे विच्च कोई ऊच नीच नी पा सकता तू सब तो उच्चा बीच ना खीचा कोई साटे दर्मियान कोई रुकावट ने खेच सकता पढ़दा नी पा सकता एक अंकार एक पसारा एक ए अपर अपारा वाहिगु नजर उंदा एक दा पसारा नजर उंदा ते वाहिगु तु अपर अपार है तेरी कोई शीवा नहीं मैं कीडी वल तकदां ते मिन्हों तू में जरोंदां। मैं पानी वल तकदां ओवी तेरी खेड़ा। विच किने जी जानता सासंग जी पानी ते विच मच्छियां मगरमाच कई तरह दियां मच्छियां। छोटे छोटे कीडे मकोडे तूसी देख दे होने बीबीजी ते आंदे प्रोगरम। वो कैमरे लेके थले जान दे ते कई हजारां तरह दे जानवर हजारां तरह दे जी जंत समुंदर दे विच सासंग जी ओभी तेरी खेड़ा है मालका। तेरे बिना कोई होल में नजर नहीं होंदा। गुरु नागे दे माराज ने जनो मच्छी वल तक या पाणी वल तक या ते ऐब बचन की ते आप पे माच्छी माच्छी आप पे पाणी जाल कमाल होगी। सारे पास से भाई दू नजर आ रहे हैं। होन किन्नो मैं दुख देयां। दुख नहीं दे सकता। कीड़ी नहीं जे कीड़ी भी राच आगी। ते मिन्नो परमातमा दी याद आएंदी। पे एन्नो मैं मारना नहीं। नहीं ते आम तोड़ते साथ संग जी। बक्रेयनु चिटका देने अंगर संग। जैसे बानी पढ़ देयां। पच्छरों माराज किरपा करन। उन्हा दी भी अपनी जस्टिफिकेशन है। उन्हा ने अपने अपनों बिल्कुल साफ रखेया। जो वसी कर देयों ठीका। ओवी ठीका। ओदे हुकमचा। एक बस्तीरन एक संपूरन एक कैपरान अधारा। एक परमातमा सारे बिस्थार दे विच माजूद है। ते मालक संपूरन आया। जिदा साथ संगे जी उमर दे नाल शक्ती कट दिया। पर अकाल प्रखवाई को दे शक्ती नहीं कट दिया। संपूरन। एक यादाश्त भी कट दिया साथ संगे जी। पर साटवी की किसूर है साथ संगे जी एने नायाद करने पर देया। मितर वजन देया परवार वजन दा उन किदा ना याद करी है बिलियां कुतियां दे भी ना साथ संग जी इने ना याद करने दमाग छोटा जिया पर खेर यादास कट जन दिया बजर्ग हो गए पर ओ अकाल प्रकवाय को दी यादास ने कट दी संपूरना जेड़े उधना ज जाका नाओ नानक पूरा पाया पूरे को गुंगाओ ओ निर्मल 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 सुचा सुचो सब सुचियां वस्तों देविच्छो सब तो सुचा वाही ग्रू सुचा सुचो सुचा अंतना अंता सदा बेंता को नानक उचो उचा भाई साथ संग जी गुरू अरजन दे जी महाराज फर्मान देने उदा कोई अंत नहीं पासकता वो बेंता ते सब तो उच्चा उदे अगे निच्छावर हो जो चवी केंटे उन्हों अपने याद दे विच रखो सब गुरु माराज रहमत करन बाकी दसमा प्यार देनाल अंग्रे जी दे विचार समन करना जी असी प्याद कोमजिशन तनतन गुरु अर्जन डेव माराज इन राग घ्लावल विच रिच क्रीछ एट जॉफल मूद विजशन ते सुट्छ थी मान नीच जा जॉ़ागाद को आंप नपकोनेंड थे। स्ट। थैसंस उफ दिख दॉप्ते माराज अंकों करतार हो थैंक्णू गुरुबानी, what is the significance and benefit of the sermons contained in Guru Guru Granth Sahib Ji Maharaj, we do recitation of Jabji Sahib Bani, all the Panj Baniya in the morning, we chant the Guru Mantar, Vaheguru, so many hours during the day. we chant Mahamantar, or also called Bij Mantar, also referred to as Sat Naam, which is Ikkongkar, we chant that all the time, what's the significance, so Guru Maharaj, in today's Hukum Nama, gives us the revelation, what actually happens, what is the end result, when you are immersed in the Gurbani, in other words, you understand the Gurbani, and Gurbani becomes part of your thoughts, part of your actions, and part of your speech, you would speak what Guru has asked you to speak, you will listen what Guru has asked you to listen, your thoughts will be totally changed, your mind will be reformed, you will represent God, so in other words, your ignorance, the darkness of mind will dispel, Satgur Shabad Ujjaro Deepa, Ujjaro means enlightened, illuminated, Deepa means lamp, Satgur means the true Guru, so the sermons of Guru Granth Sahib's Bani, the Shabad of Guru Granth Sahib's Bani, is like a lamp, which will dispel all the ignorance, from your mind, your mind will be enlightened, your mind will be enlightened, not only you will understand, what is going on, around this world, you will also have, the experience of previous lives, and you will also know, what lies ahead, after this life, A blind person or ignorant person has the awareness of Trippavan, past life, or past time, present time, and the future, or next life, So that is enlightenment, Man to jodh sroop hain apna mool pachhaan, Man harji tere naal hai gurumati rang maan, Satgur Shabad Ujjaro Deepa, Anwar, like you are walking in the dark, you need a lamp, Those who have done farming, and watered their fields in India, we know, we had to take the lamp with us, in the dark, so we can see where we are going, So that knowledge, the brahma gyan, the enlightenment is needed, to be able to become one with God, to have a blissful life, then you know, what to do, you know, a lot of people, they are confused, Whom should I marry, which is my best partner, should I take this job, or should I take that job, so there is so much confusion, in people's life, there are so many doubts, all those doubts are gone, When you embrace Guru's teaching in your life, Tantan Shri Guru Granth Sahib Ji Maharaj, Binsyo Andakar Taha Mandar, Ratan Kothari Khuli Anoopa, Now this is revelation, you may not have come across this before, Binsyo means, to end, Andakar means darkness, which is ignorance, Teha Mandar, Mandar means a temple, our body is a temple, temple, and it is temple for God, where God abides, within this temple, there is a chamber, it's called coterie, that coterie, that chamber is full of, of bliss, full of, fascinating experiences, once the door of the chamber opens, they are so fascinating experiences, one would have, which are beyond this world, beyond this universe, and once it opens, Guru Maharaj reveals, it is, Anoopa, incomparable, there is nothing that compares with it, what is that chamber? Guru Amardas Ji Maharaj has made it very clear, this body has nine physical openings, and the tenth opening, is closed, is hidden, that's called tenth gate, one can see that tenth gate, when it opens, you have amazing experience, you enter in the realm of fascination, there is nothing else, besides fascination in your life, that's what we are waiting for, you are face to face with God, you are one with God, Rahao, Bishman Bisham Pahe Jo Pekhyo, when I saw God, through the tenth gate, I was amazed, wonderstruck, Bishmaad, Bishmaad means wonderstruck, you can't even speak, all you can do is just feel it, enjoy it, Bishman Bisham Pahe Jo Pekhyo, Pekhyo means to see, when I saw God there, that is amazing, I've wasted so much time of my life, wish, I had experience of God when I was younger, I cannot tell the glory of this experience, I cannot tell the glory of this sight, Magan Pahe Uha Sang Mate, Magan means intoxicated, I have become intoxicated, by looking at this sight, where I am face to face with God, and I have become one with God, like a reel of thread, which is woven criss cross, if you want to take the thread from the bottom, you can't until you have undone all the thread, so I am absolutely woven to Almighty God. आल जाल नहीं कछो जन्जारा, अहम बद नहीं पुरा, पुरा means little bit, पुरा also means a chamber, but in this context, it means even little bit, अहम बद, बद means intellect, अहम means अंकार, I do not have any hankar, any pride left in me, even little bit, because with that wisdom God has imparted upon me, I have understood everything is happening in God's will, I am doing nothing, previously I used to think, because of my qualification, I have got my job, because of my ability and skill, I got the promotion, a soul God, who has enabled me, with wisdom, with strength, without God, I am nothing, so all my ego is gone. Beautiful Shabad by Guru Arjan Dev Ji Maharaj, प्रब जी तू मेरे प्रान अधारे, You are the source of life, for me God, without you I can't even breathe once, in the Shabad Guru Maharaj Reveels, तू मेरे ओट बाल बुदतन तुम्हें मेरे परवारे, you are my strength, you are my wisdom, and you are my family, I used to say this is my family, in fact it's not my family, it's all you, so all my ego has gone, once the ego is gone, I have understood the secret of death and birth, जनम मरन की सोजी होई, नह किच जनम है नह किच मरा है आपन चलत आप ही कर है, previously I was scared of death, that if I die, I'm going to be separated from my family, I'm going to be separated from my possessions, but with the Brahm Gyaan, with the divine knowledge, I know death and birth is God's game, it's nothing, नह किच जनम है नह किच मरा है, आपन चलत, आप ही कर है, this is God's game, I don't have to be worried about that, God has appeared in many forms, and at God's will, all the forms will perish, so I have no attachment left, so आल जाल नही कच जन जारा, आल जाल means entanglements, the nets of thoughts, desires, they are all gone, all the chains of desires have left me, उच ना उचा, बीच ना खीचा, हो तेरा तु मेरा, God I'm yours and you are mine, you are highest of high, no one is high like you, बीच ना खीचा, and none of the materialistic temptations, can come between you and me, and separate us, I've just become one with you, एकंकार, एक बिस्त, एकंकार एक पासारा, एक आपरपरा, एक आपरपरा, and now I can see, the word एकंकार, the ओंकार, शबद, is running the whole show, the Shabad, is pervading, In other words, God, you are the divine word. You are pervading through and through the creation. एक आपरपारा, you are the one and you are many. एक बिस्थिरन, एक संपूरन, एक आपरान अधारा. बिस्थिरन means to expand, बिस्थार करना. God, you have expanded yourself from one. One day, you were just yourself. But then you decide to become multiple. You are multiplied. But you are Sampooran. Sampooran means perfect. With old age, Satsangaji, people lose their memories, they lose their strength. but God is Sampooran, is perfect all the time. He is not affected by time. Eka Pranadhara, and you are the only one who is source of life for everyone. Nirmal Nirmal, you are the immaculate, the most immaculate. Sucha Sucho. Sucha Sucho Sucha. You are the Sucha, the purest of pure, purest of pure. Antna Anta Sada Beanta Koh Nanak Ucho Ucha. If someone asked me what it is like being one with God, all I can say is God is amazing. He is the supreme, highest of high. God is Beanta, the limitless. There is nothing in this world that can give you that player when you meet God. God is within us, through humility, through practice of Tan Tan Shri Guru Granth Sahib Bani, one can become one with God. Like small streams of water, when they merge with the water in the ocean, you can't separate them. Nadiyaan Ate Vaha, Pahein, Smundh, Na Jani Hai. So May Sadgu bless you all. Have a great time. Forgive all the mistakes. Share the fathih with love. Vahe Guru Ji Ka Khalsa, Vahe Guru Ji Ki Fateh.